नमस्ते दोस्तों। दोस्तों, आप लोगों ने न्यूज़पेपर में ये न्यूज़ पढ़ी ली होगी कि जो डाइट डीएलएड के कैंडिडेट्स हैं, ये लगातार मंत्रियों के पास जा रहे हैं और दबाव डाल रहे हैं कि जो प्राथमिक शिक्षक भर्ती है, इसको जल्द से जल्द आ, पूरा कराया जाए, ठीक है? तो पहले तो मैं इसके बारे में बताता हूँ और इसके बाद एक काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, तो प्लीज़ उसको भी सुन लीजिएगा आप। तो पहले तो ये बात ये है कि जो न्यू टिहरी में जो शिक्षा प्रभारी हैं, उनके पास ये टीचर्स गए हैं और इन्होंने कहा है कि लगभग 27,000 टीचर्स ने फॉर्म भरा होगा पीआरटी का। उसमें से लास्ट टाइम जब इन्होंने इंक्वायरी करी थी डीओ से, तो उन्होंने कहा कि 10,000 के करीब जो कैंडिडेट है, सत्ताईस हज़ार में से दस हज़ार का रिकॉर्ड जो है वो अभी चढ़ चुका है डाटा का, ठीक है। तो आप लोग जानते हैं कि पहले लिस्ट दिखाई जाती है ना, तो अभी लिस्ट दिखाने के लिए सिर्फ दस हज़ार बच्चों का ही डाटा अभी डला है सरकार द्वारा। तो इनका यही कहना है कि इसको जल्द से जल्द प्रोसेस किया जाए और जो कोर्ट है वो तो अपना काम करता रहेगा, कम से कम विभाग वाले जो डाटा एंट्री का काम है ये तो पूरा कर लें। अब एक दूसरी बात जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ वो ये है कि जो डाइट डीएलएड के कैंडिडेट हैं ये क्या कर रहे हैं, फ़िलहाल सरकार पे दबाव डाल रहे हैं और कोर्ट से स्पेशल परमिशन लेने के चक्कर में हैं ये लोग। अब आप जानते हैं कि कोर्ट में अभी फ़िलहाल केस चल रहा है, जब तक केस सॉल्व नहीं होगा, फाइनल डिसीजन नहीं आएगा, तब तक तो कुछ होगा नहीं। इनका कहना है कि जो डाइट डीएलएड के कैंडिडेट हैं, कोर्ट उनको स्पेशल परमिशन दे के उनको अलग कर दे और उनकी रिक्तियाँ जो हैं वो डाइट के थ्रू रिक्तियाँ पूरी कर दी जाएँ, ठीक है। जो डाइट है वो इनकी रिक्तियाँ, इनका डाटा दे के इनकी रिक्तियाँ पूरी कर दे, यानी इन कैंडिडेट्स को जॉब दे दे। और बाकी जो बीएड के कैंडिडेट और N I S D L के कैंडिडेट हैं उनका फैसला कोर्ट करेगा, ठीक है। यानी कि कोर्ट जब जजमेंट देगा तभी कुछ होगा। तो ऐसा करने के लिए ये लगातार शिक्षा मंत्री से लेके हर मंत्री पे दबाव डाल रहे हैं। शिक्षा मंत्री के पास भी ये जा चुके हैं। तो लगभग पाँच साढ़े पाँच सौ के करीब इनकी संख्या है और ये चाहते हैं कि इनका सिलेक्शन हो जाए। अब आपको मैं बताता हूँ कि शुरू में जब ये कोर्ट केस नहीं हुआ था तो सबसे पहले डाइट डीएड वालों ने ही पंगा किया था। यही गए थे यहाँ स्टे लगाने के लिए और इन्होंने ही हर जगह पंगा यही करते हैं डाइट डीएलएड के कैंडिडेट्स, और भर्ती प्रक्रिया को रोकने में इनका सबसे बड़ा योगदान है जहाँ तक मैं समझता हूँ। अब होगा क्या कि इसकी संभावना तो बहुत कम है, लेकिन कुछ कहा नहीं जा सकता है कि मंत्री लोग दबाव में भी आ जाएं डाइट डी एड वाल, हाँ, डी एल एड वालों को, जैसे पहले आ गए थे दबाव में। आप लोगों ने देखा था कि जनवरी में आ, एन एस डी को वैलिड कर दिया था, उसके बाद फिर एक महीने बाद ही इसे इनवैलिड कर दिया और कहा गया भाई हमें कुछ पता नहीं है इसके बारे में, बिल्कुल बिल्कुल क्लैरिटी नहीं है, इस वजह से हम अभी नहीं ले रहे हैं इसको। तो ये कोई बात समझ में नहीं आई थी, अगर क्लैरिटी नहीं थी तो पहले ही नहीं लेना चाहिए था, ठीक है। तो फ़िलहाल ये हो रहा है, यहाँ पे बहुत तगड़ी राजनीति हो रही है भाई पीआरटी के लिए। अब मेन मुद्दा ये है भाई कि इसमें सबको उतरना पड़ेगा, बीएड के कैंडिडेट्स को भी और एनआईएसडीएल के कैंडिडेट्स को भी सबको उतरना पड़ेगा। ऐसा ना हो कि आपस में इन दोनों की लड़ाई हो जाए और डाइट डीएलएड वाले अलग निकल जाए, ठीक है। क्योंकि फैसला होगा तो सबके लिए होगा, नहीं होगा तो किसी के लिए नहीं होगा। ऐसा नहीं होगा कि सरकार भेदभाव करेगी, सबने कोर्स करा हुआ है, सबने मेहनत करी हुई है, ऐसा कोई हम नहीं बोल सकते कि किसी ने कम मेहनत करी है, किसी ने ज़्यादा मेहनत करी है, वो तो अपने मन को तसल्ली देने वाली बात है। आ, तो फ़िलहाल बहुत तगड़ी राजनीति चल रही है उत्तराखंड में, और आप लोगों ने लगातार न्यूज़पेपर में देख लिया होगा कि डाइट डीएलएड के कैंडिडेट कितना ज़्यादा प्रेशर डाल रहे हैं, बल्कि इनकी संख्या कुछ भी नहीं है, पाँच साढ़े पाँच सौ के करीब ही संख्या है इनकी, लेकिन सरकार का इन्होंने खून भी रखा है। और यहाँ देखिए आप, हमारे बीएड के इतने सारे बेरोज़गार कैंडिडेट हैं, इतनी संख्या है बीएड की, लेकिन बीएड के मुझे समझ नहीं आता, ये संघ बना के चल रहे हैं, महासंघ बना के चल रहे हैं, ठेकेदार बने हुए हैं बीएड के, डीएलएड के, और लेकिन है कहाँ ये, इनका कुछ नहीं पता लग रहा है, क्या आगे प्रोग्रेस हो रही है कुछ नहीं पता लग रहा है, ठीक है। अब अगर ये दो साल तक अगर कोर्ट इसका डिसीजन नहीं देगा, मान लो डेट पे डेट दिया जाएगा, तो क्या आप लोग बैठे रहोगे क्या? भाई कोर्ट का क्या जा रहा है, कोर्ट कोर्ट का तो काम ही यही होता है, डेट पे डेट देना। तो आप लोग जब तक प्रेशर नहीं डालोगे तब तक कुछ भी नहीं होने वाला है। हर कोई बस यूट्यूब देख लेता है, वीडियोस देख लेता है यूट्यूब में और सोचता है कि भाई कुछ हो रहा होगा। ऐसा है कि कुछ भी नहीं होने वाला है अगर आप लोग खुद स्वयं इस भर्ती के लिए प्रयास नहीं करेंगे तो कुछ नहीं होगा। डाइट डीएलएड के बहुत ज़्यादा प्रयास कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा। मुझे आपने न्यूज़पेपर में देख लिया होगा, पर्सनली मैं काफ़ी लोगों को जानता हूँ और मुझे पता है कि ये बहुत प्रयास कर रहे हैं और ये भर्ती खींच के ले आ लेंगे आप लोगों के सामने से। बाकी बाकियों को तो मैंने कई बार यहाँ बोल दिया है वीडियोस में, लेकिन किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, चलो कोई बात नहीं, हो सकता है कि आप लोगों को प्राइवेट जॉब ही बहुत पसंद हो, तो अपनी अपनी चॉइस है, कोई बात नहीं। लेकिन अगर वाकई में जो चाहता है कि हाँ उसको जॉब मिले तो संगठन बनाइए, इन मंत्रियों के पास जाइए, जो लोकल मंत्री पे भी हो आपका बीजेपी का, उसके पास भी भले ही चले जाओ तुम लोग, अगर वहाँ नहीं जा सक रहे बड़े मंत्रियों के पास तो छोटे मोटे मंत्रियों पे जाओगे तो कम से कम तुम्हारी बात आगे तो पहुँचेगी। ये तो पता लगेगा उनको कि भाई इनको जल्दी करना पड़ेगा इलेक्शन से पहले। तो आप लोग समझ गए होंगे मेरी बात। अगर वाकई में कोई चाहता है कि हाँ कुछ हो उसका, तो प्लीज़ प्रेशर डालिए इन पे, संगठन जो है अपने एक्टिव करिए, जो मरे हुए तुम्हारे वो नेता हैं उन लोगों को बोलिए कि सारे के सारे जाओ वहाँ पे और तभी कुछ हो पाएगा। वरना फिर बीएड वालों के लिए नेक्स्ट ऑप्शन तो एलटी है ही मे बी जून जुलाई तक एलटी का तो हो ही जाएगा। अब सबसे ज़्यादा नुकसान किसको होगा यहाँ पे? एन एस डी को होगा, वैसे बीएड को भी होगा, क्योंकि एलटी में इतनी ज़्यादा पोस्ट भी नहीं है जितने हम लोग सोच रहे हैं तो अगर ज़्यादा से ज़्यादा बीएड का यहाँ हो जाए तो बहुत अच्छा है। फिर एनआईएस के पास तो कोई ऑप्शन बचता नहीं है ना। एनआईएस का तो ऐसा हो गया कि ना यहाँ के रहे, ना वहाँ के रहे एलटी वगैरह किसी का फॉर्म तो भर नहीं सकते एनआईएस बस last option first and last option एक ही है एनआईएस के पास। तो एनआईएस को भी कोशिश करनी चाहिए भाई कि भर्ती प्रक्रिया जो है जल्द से जल्द की जाए। थोड़ा कोर्ट पे दबाव जाएगा मंत्रियों की तरफ़ से, तभी कोर्ट डिसीज़न देगा, वरना कोर्ट भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता कोर्ट पे डिसीज़न देने। जब सारे सबूत दे दिए कोर्ट वाले को, मुझे समझ नहीं आता है कोर्ट में कौन बैठा हुआ है, कोर्ट का जज कैसा है भाई। इतने सारे सबूत देने के बाद भी जब डिसीज़न नहीं ले सक रहा है, या तो हाँ बोले या ना बोले, दो ही चीज़ तो करनी है उसको। भाई या तो भर्ती में एनआईएस को ले ले, या फिर एनआईएस को बाहर कर दे तो बाकियों का तो सिलेक्शन हो, किसी का तो सिलेक्शन करने के लिए बोले। तो पता नहीं कोर्ट वाला किस लिए बैठे हुए हैं, क्या है, अभी तक कार्रवाई क्यों नहीं हो रही है। चलिए, ये लोग, ये सारी चीज़ें आप पे निर्भर हैं, जो यहाँ यूट्यूब चैनल में देखते हैं, आप पे निर्भर हैं। संगठनों को बार बार आप बोलिए कि भाई जाइए और ख़ुद जाना पड़ेगा आपको, ठीक है। संगठन का कोई प्रमुख नहीं जाने वाला, अकेले कोई नहीं जा सकता है, तो आप लोगों को जाना पड़ेगा। और एग्जाम्पल सामने है आपके, जब डाइट डी के कैंडिडेट जा सकते हैं इतनी छोटी संख्या होने के बावजूद, तो आप लोग तो जा ही सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर इसके अलावा और कोई इन्फॉर्मेशन आती है मेरे पास तो मैं आपको जल्दी से अपडेट करा दूँगा। Thank you everyone.